Hello students, welcome to class. आज की क्लास में हम लोग जानेंगे class 11 chapter 2 unit and measurement से अपने आगे के टॉपिक्स, जिसमें आज के टॉपिक में हमारा रहेगा measurement of length and order of magnitude. ये दो हमारे मेन टॉपिक्स रहेंगे। इसके अंदर जो सब टॉपिक्स हैं इसको भी हम लोग जानते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को। तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि order of magnitude क्या चीज़ है। इसके पहले की क्लासेस में भी आप order of magnitude को देख चुके हैं, पर शायद आप न जानते हो कि order of magnitude क्या है। जो बच्चे जान रहे हैं वो बच्चे आगे बढ़ सकते हैं। नीचे यहाँ पे टाइम स्टैम्प दे रखा है, उसकी मदद से आप डायरेक्ट measurement पर जा सकते हैं। measurement of length के टॉपिक से वहाँ से आप स्टार्ट कर सकते हैं। जो लोग नहीं जान रहे कि order of magnitude क्या है वो कैरी ऑन कर सकते हैं कि देख सकते हैं, समझ सकते हैं कि क्या चीज़ें इसमें आ रही हैं। जैसे कि आप इससे पहले की क्लासेस में जानते रहे हैं कि कोई भी चीज़, जैसे कोई भी क्वांटिटी या कोई फिजिकल क्वांटिटी, उसको वो कितनी बड़ी है वो या फिर वो कितनी छोटी है, उसको हमको बताना रहता है। तो हम लोग किस प्रोसेस में बताते हैं, कुछ ऐसा करते हैं कि जिससे हमको पता चल सके ये कितनी बड़ी है। जैसे कोई भी, जैसे बहुत बड़ी डिस्टेंस है, जैसे यहाँ से मान लीजिए कि मून तक की डिस्टेंस है, तो उसको आप क्या बताएंगे, उसको लाख थाउजेंड ऐसा करके तो बताएं नहीं, 10 की पावर में बताएंगे। जो 10 की पावर है यही क्या है हमारा order of magnitude है। इसके पीछे एक फॉर्मूला लगा हुआ है, इसको भी आप जान लीजिए, काफ़ी अच्छा रहेगा। वो इसका फॉर्मूला क्या है कि n is equal to A into 10 की पावर बी। अब इसमें देखिए दो तीन चीज़ें हैं। सबसे पहले इसको मैं एग्जाम्पल की तरफ से आपको समझाना चाहता हूँ जिससे आपको आसानी से समझ में आ जाए। जैसे कि हमारे पास कोई भी वैल्यू है, let suppose 255.27, let suppose ये वैल्यू है। अब इस वैल्यू में हम लोग क्या करते हैं कि 255.27 कर देते हैं। अब 27 को हम लोग को कन्वर्ट करना है इसमें, क्योंकि इसको जैसे आप इसके पहले की क्लासेस में क्या करते हैं, जैसे ये वैल्यू रही है, इसको पॉइंट आपने हटा करके इस वैल्यू में लाया, क्योंकि आपको वहाँ पे डिवाइड करना था वैल्यू को ईजी करने के लिए। तो आपने क्या किया उसमें, आपने सिंपली उसमें क्या किया कि 10 की पावर 2 से उसमें मल्टीप्लाई कर दिया और ये वैल्यू आपकी क्या निकल के आ गई 255.27, तो ये वैल्यू आ गई। तो इसमें जो आपने ये जो किया यही क्या है हमारा magnitude, order of the magnitude. ये क्या चीज़ है हमारी order of the magnitude, और ये क्या है हमारा ऑर्डर ऑफ ए magnitude. ठीक है, इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। और ये क्या है हमारा ए, ए को हम लोग क्या कहते हैं, हम लोग ए को कहते हैं इंटीजर, और ये क्या है हमारा, इसको हम लोग कहते हैं order of the magnitude, और ये क्या है हमारा ऑर्डर ऑफ ए magnitude.
ठीक है, ये चीज़ है। इस फॉर्मूला के बेसिस पे आप इस चीज़ को समझ सकते हैं। और अच्छे से समझने के लिए जैसे ये चीज़ मैंने आपको बताया, और भी इसकी जैसे आप कोई भी पॉइंट कहीं पे भी पॉइंट लगाते हैं, फिर उसके बाद आप पावर टू, पावर थ्री, पावर फोर का यूज़ करते आते हैं। तो यही चीज़ सिंपल से क्या है हमारी, इसको हम लोग क्या किस नाम से जाते हैं, order of magnitude के नाम से जानते हैं। अब इसमें देखिए प्रॉब्लम कहाँ आती है। अब इस चीज़ में प्रॉब्लम तब आती है जब इसमें साइन की बात आती है, कहीं पे जब माइनस का साइन या फिर प्लस का साइन दिया होता है तो उस टाइम क्या करना होता है। उस टाइम जैसे अगर इसमें माइनस का साइन दिया हुआ है, लेट्स सपोज हम लोग ये मान लेते हैं कि टेन की पावर माइनस टू है, ठीक है, टेन की पावर माइनस टू है और एक तरफ है टेन की पावर टू सिर्फ, ठीक है। तो अब इसमें क्या करना है, ये हमको अप्लाई करना है सेवन के ऊपर, ठीक है, ये अप्लाई करना है हमको सेवन के ऊपर। तो इसको समझने के लिए सिंपल सी बात ये है कि जब हम लोग माइनस की बात कर रहे हैं, जब हम लोग माइनस की बात कर रहे हैं तो इसका ये मतलब है कि माइनस जब रहेगा तो ये किस तरह, किधर इंडिकेट कर रहा है, लेफ्ट डायरेक्शन में, आपके लेफ्ट डायरेक्शन में। तो इसका मतलब सेवन के लेफ्ट डायरेक्शन में पॉइंट हम लोग लगाएंगे टू डिजिट के बाद, ठीक है, टू डिजिट के बाद हम लोग क्या लगाएंगे, पॉइंट लगाएंगे। तो ये क्या हो जाएगा हमारा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन। और वैसे ही जब इसकी बात आएगी तो इसमें हम लोग क्या लगाएंगे, राइट साइड लगाएंगे, तो यानी कि सेवन के बाद टू डिजिट में, ठीक है, ये चीज़ हो गई। अब ये चीज़ आपको समझ में आ गई कि अगर माइनस रहता है तो किस तरफ हमको जाना है, लेफ्ट डायरेक्शन में जाना है। अगर पॉजिटिव रहता है तो हम लोग किस तरह डायरेक्शन में जाना है, राइट डायरेक्शन में जाना है। आई थिंक ये दोनों जो डिफरेंस आपके हमेशा कंफ्यूज करता होगा कि प्लस में किधर और माइनस में किधर हमको डेसिमल को मूव कराना है, ये चीज़ यहाँ से आपको क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो अब इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक में। इसमें सिर्फ इतना था, ये जो आपका मैग्नीट्यूड की जो बात है, जो order of magnitude है, ये काफ़ी ज़्यादा आपका वर्क करता है measurement of length के लिए, क्योंकि लेंथ में कई डिस्टेंस क्या है शॉर्ट है, कई डिस्टेंस क्या है लॉन्ग है। तो बहुत सी डिस्टेंस है जो माइक्रो शॉर्ट है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा छोटी हैं, तो वहाँ पे भी टेन की पावर यूज़ होगी। बहुत सी डिस्टेंस है जो बहुत बड़ी है, जैसे लेट सपोज अभी हमने मून वाली बात की थी, तो वहाँ पे जो बड़ी डिस्टेंस है वहाँ पे भी टेन की पावर यूज़ होगी। तो order of magnitude हमको यही बताता है, ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग अपने मेन टॉपिक पे बढ़ते हैं, जिसका क्या नाम है, measurement of length. तो हम लोग बात कर लेते हैं measurement of length की। इसके पहले की क्लासेस में आपने जाना ही होगा measurement of length, आप इसके इस टॉपिक से भी अच्छी तरीके से वाकिफ़ होंगे। पर इलेवेंथ में इसमें आपको क्या सीखने को मिलेगा ये मैं आपको बताता हूँ कि इसमें जो इसके अलग-अलग डिवाइसेज हैं या फिर इसके जो अलग सब टॉपिक्स हैं वो यहाँ पर आप नया जानेंगे कि measurement of length. ये तो आप जान रहे हैं कि measurement of length में क्या होता है कि पॉइंट ए से पॉइंट बी के बीच की जो दूरी होती है उसी को हम लोग मेजर करते हैं लेंथ में, ठीक है। उस लेंथ को जो हम लोग मेजर करते हैं उसी को हम लोग क्या कहते हैं, measurement of length कहते हैं, पॉइंट ए से पॉइंट बी तक। अब इसके बाद हम लोग जान लेते हैं इसके डिवाइसेस। इसके मेन तीन डिवाइसेस हैं, पहला है हमारा Meter scale, दूसरा है Vernier caliper और तीसरा है हमारा Screw gauge, जिसको हम लोग स्पेरोमीटर भी कहते हैं।
तो इसमें सबसे पहला जो आपने नाम सुना Meter scale के बारे में, तो Meter scale तो आप लोग सबसे पहले जान ही रहे होंगे, इसमें कुछ नया बताने के लिए नहीं है, क्योंकि इसमें क्या है कि आप लोग इसको अपने डेली लाइफ में अक्सर यूज़ करते आ रहे हैं, जो आपने अपने स्कूलों में यूज़ किया, घर पे यूज़ किया, कुछ भी ड्रॉ करने के लिए या फिर कुछ भी लाइन खींचने के लिए आपने जो यूज़ किया वही आपका क्या है Meter scale, जिसमें सेंटीमीटर भी गिवन रहता है और साथ में मीटर भी गिवन रहता है। तो इसमें आप नई चीज़ क्या जानेंगे वो मैं आपको बताता हूँ कि Meter scale की क्या है लिमिटेशन है। Meter scale की लिमिटेशन ये है कि टेन की पावर माइनस थ्री मीटर से लेकर के ये टेन की पावर टू मीटर तक ही क्या कर सकता है, मेज़र कर सकता है। इसके बाद ये इसकी लिमिटेशन खत्म हो जाती है। ऐसा नहीं कि टेन की पावर टू के बाद वो मेज़र नहीं कर सकता, कर सकता है बिल्कुल, क्योंकि उसको क्या किया जा सकता है, डबल या ट्रिपल किया जा सकता है। पर जब हम लोग बात करते हैं टेन की पावर माइनस थ्री मीटर की, तो वहाँ पर इसकी लिमिटेशन क्या हो जाती है, खत्म हो जाती है, क्योंकि जो उसके जो रीडिंग्स के जो ग्राफ हैं या फिर जो उसकी लाइंस हैं वो उतनी कैपेबल नहीं है कि वो उससे भी छोटे पॉइंट्स को क्या कर सके, मेज़र कर सके। आई थिंक आप इस चीज़ को समझ रहे होंगे कि इसके बाद उसकी लिमिटेशन खत्म हो जाएगी हमारे Meter scale की, जो कि आप अपने रेगुलर डेली लाइफ में यूज़ कर रहे हैं। अब इसके बाद बात आती है हमारे दूसरे स्केल की, जिसका नाम है Vernier caliper. Vernier caliper आप अपने फिजिक्स के लैब में जाएंगे तो वहां पर आप देख सकते हैं। तो मैं आपको फोटो दिखा दे रहा हूं जिससे आपको उसको पहचानने में आसानी होगी। इसमें देखिए दो स्केल होते हैं, एक मेन स्केल होता है और दूसरा होता है Vernier scale. मेन स्केल पे क्या होती है, पूरी लाइन बनी होती है और उस पर सारे नंबर्स रिटर्न होते हैं, वन टू थ्री फोर ऐसे ऐसे रिटर्न होते हैं। पर वहां पर क्या होता है, वो मिलीमीटर में मेजर करता है। मेन स्केल जो होता है Vernier caliper का वो होता है फिक्स्ड, और जो उसका जो सेकंड स्केल होता है वो क्या करता है, मूवमेंट मूविंग करता रहता है। अब वो मूविंग क्यों करता है, क्योंकि जो हमारा Vernier scale है वो सर्कुलर कोई भी ऑब्जेक्ट है, अगर कोई सर्कुलर ऑब्जेक्ट का डायमीटर मेजर करने के लिए Vernier caliper का यूज किया जाता है। ये बात आप समझ गए होंगे। अब इसमें हम लोग बात करते हैं कि Vernier caliper जब किसमें मेजर कर रहा है, मिलीमीटर में, ठीक है। तो इसको मैं आपको बता देता हूं कि ये टेन की पावर माइनस फोर मीटर में कर रहा है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आपको हमको कमेंट करके बताना है कि टेन की पावर माइनस फोर मिलीमीटर में कितना होगा, क्योंकि अभी आपने क्या जाना है order of magnitude को। अगर आप order of magnitude जान रहे हैं तो इसको कमेंट करके बताइए कि मिलीमीटर में कितना होगा, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। ये आप आई थिंक समझ गए होंगे कि Vernier caliper क्या चीज़ है। फोटो में जो सारी चीज़ें दे रखी हैं वहाँ से भी आप इसको जान सकते हैं कि क्या क्या इसका हेड, टेल और क्या क्या इसमें मेन स्केल कौन सा था और Vernier scale कौन सा था जो मूवमेंट परफॉर्म करता है। तो हम लोग बात कर लेते हैं Screw gauge स्केल की। तो देखिए इस स्केल आपका Vernier caliper की तरह ये भी स्केल है, बस इसमें डिफरेंस क्या है कि ये जो स्केल है ये यूज़ होता है वायर की थिकनेस को मेज़र करने के लिए। ये भी सेम, इसमें भी दो चीज़ें होती हैं जैसे कि Vernier caliper में थी। पहला कि इसमें एक मेन स्केल होता है, दूसरा इसका जो मूविंग स्केल होता है। मेन स्केल इसकी रीडिंग करती है और जो मूविंग स्केल होता है वो डायमीटर के चारों तरफ घूम करके चीज़ों को नोट करता है। अब इसमें क्या होता है कि अब जो इसका स्केल है Vernier caliper और Screw gauge, इन दोनों के बीच में जो छोटा सा डिफरेंस है वो मैं आपको बता देता हूँ कि Vernier caliper जो होता है, Vernier caliper एक्सटर्नल और इंटरनल दोनों के डायमीटर को क्या करता है, मेज़र करता है किसी भी सर्कुलर ऑब्जेक्ट का। और जो हमारा Screw gauge है वो सिर्फ और सिर्फ एक्सटर्नल को ही मेज़र करता है, यानी कि एक्सटर्नल डायमीटर ही मेज़र करता है किसी भी सर्कुलर ऑब्जेक्ट का। अब इसमें बात आती है कि जब हम लोग बात कर रहे हैं किसकी, Screw gauge की, तो Screw gauge के एग्जाम्पल की तरह जैसे आपका हो सकता है इलेक्ट्रिक का वायर या फिर पेपर की थिकनेस, इन दोनों चीज़ों को वो क्या कर सकता है, मेज़र कर सकता है। कौन, Screw gauge. अब इसकी बात कर लेते हैं कि इसकी, अ, कैपेबिलिटी कहाँ तक है, कि ये कहाँ तक मेज़र करता है। तो इसको भी मैं आपको बता देता हूँ कि टेन की पावर माइनस फाइव मीटर में। इन दोनों का, इन दोनों का आपको हमको मिलीमीटर में बताना है कमेंट करके, क्योंकि ये दोनों स्केल ही मिलीमीटर में ही क्या करते हैं, कन-, अ, मिलीमीटर में ही रीडिंग देते हैं। फिर इसके बाद अगर जहाँ पे जैसी यूजेस है या फिर जहाँ पे जैसी डिमांड है वहाँ पर हमको इसको चेंज करना होता है। ठीक है, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, आपके कमेंट का हमको इंतज़ार रहेगा। अगली क्लास में हम लोग आगे के टॉपिक जानेंगे जिसमें हम लोग कवर करेंगे कि लॉन्ग डिस्टेंस को कैसे मेज़र किया जाता है और शॉर्ट डिस्टेंस को कैसे मेज़र किया जाता है, क्योंकि उसके अंदर भी है एक डायरेक्ट मेथड और एक है इनडायरेक्ट मेथड। तो ठीक है, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को कोई भी पार्ट अगर आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। Thank you.